अक्सर एक सवाल पूछा जाता है कि मैं अपने लिए और अपने परिवार के लिए एक health insurance policy purchase करना चाहता हूँ, तो मैं परचेज करूँ एक General Insurance कंपनी से या एक health insurance कंपनी से। सो फ्रेंड्स, हम जब भी हार्ट के ट्रीटमेंट के लिए जाते हैं तो एक हार्ट स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं। जब भी हम आईज, नोज या थ्रोट के लिए जाते हैं तो एक ईएनटी स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं, एक नॉर्मल एमबीबीएस या एमडी के पास नहीं। तो हमेशा किसी भी स्पेशल ट्रीटमेंट के लिए हम जाते हैं एक स्पेशलिस्ट के पास। सो इसी तरीके से जब हम health insurance पॉलिसी की बात करते हैं तो हम हमेशा प्रेफर करते हैं एक स्पेशलिस्ट, और हम बात करते हैं स्टैंड अलोन health insurance companies की। वो इसलिए क्योंकि stand alone health insurance companies के पास वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं, और क्योंकि ये सिर्फ Health प्रोडक्ट्स में डील करते हैं तो इसलिए इनके प्रोडक्ट्स में नए-नए इनिशिएटिव्स और नए-नए वेरिएशंस आपको मिलेंगे। सो हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम दीपक जैन है और मैं हूं founder Infinity Gains LLP. So friends, आज के इस वीडियो में एक आज हम बात करेंगे Star Health and Allied Insurance Company Limited के एक बहुत ही लीडिंग health insurance plan और जो कि one of the flagship product है Star Health and Allied Insurance Company का, और प्रोडक्ट का नाम है young star insurance policy. So आइए इस प्रोडक्ट को बहुत डिटेल में डिस्कशन करते हैं। About the policy, exclusive for youngsters with easy premium, multiple benefits and total coverage. So ये एक ऐसा प्लान है जो कि बहुत ही रीजनेबल प्रीमियम में है, जो यंगस्टर्स हैं उनके लिए है, मल्टीपल बेनिफिट्स इस प्लान के अंदर अवेलेबल है और टोटल कवरेजेस हैं जो हम आगे डिस्कशन करने वाले हैं। टाइप ऑफ कवर की अगर बात करें तो ये प्लान इंडिविजुअल एंड फ्लोटर दोनों ही तरीके से अवेलेबल है। सो फैमिली साइज की अगर बात करें तो two adult plus three childrens, यानी husband wife and three kids तक आप इस प्लान को फ्लोटर प्लान के अंदर और इंडिविजुअल बेसिस पर भी आप ये पॉलिसी बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं एंट्री एज की। सो फॉर एडल्ट्स 18 से 40 साल तक की इस प्लान के अंदर एंट्री एज है। क्योंकि health insurance पॉलिसी एक कॉन्ट्रैक्ट है, इसलिए प्रपोजर का 18 साल होना मिनिमम requirement होती है और 40 साल तक इस प्लान के अंदर मैक्सिमम एंट्री एज है और हम इसमें लास्ट बर्थडे काउंट करते हैं तो पर्सन की एज जब तक 41 नहीं हुई है तब तक वो इस प्लान के अंदर एंटर कर सकते हैं। फॉर डिपेंडेंट चिल्ड्रंस की अगर बात करें तो 91 डेज से लेकर और 25 इयर्स की एज तक को हम डिपेंडेंट चिल्ड्रन में काउंट करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं मिड टर्म इंक्लूजन की। इसमें हम बात करेंगे available for new married spouse, newly married spouse, new born baby and और लीगली अडॉप्टेड चाइल्ड। सो अगर एक पॉलिसी कंटिन्यूइंग चल रही है तो उसमें आप कंटिन्यूइंग uh, पॉलिसी में किस किस को ऐड कर सकते हैं, तो आप न्यूली मैरिड स्पाउस को ऐड कर सकते हैं, न्यू बॉर्न बेबी को कवर कर सकते हैं जो कि 91 डेज uh, के बाद कवर होगा, और लीगली अडॉप्टेड चाइल्ड को कवर कर, कर सकते हैं। तो न्यूली मैरिड स्पाउस के केस में और लीगली अडॉप्टेड चाइल्ड के केस में आपको कंपनी को विद इन 45 डेज इसकी इंफॉर्मेशन देनी होगी और न्यू बॉर्न बेबी को आप आफ्टर 90 डेज यानी कि 91 डेज से आप कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं रिन्यूअल की। अगर आप इस ब-, एक बार इस पॉलिसी के अंदर एंटर कर गए तो आप अपनी पॉलिसी को लाइफ लॉन्ग कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉलिसी टर्म की। सो ये plan young star insurance policy one year and two year दो तरीके के ऑप्शंस में आपको मिल सकती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्लान अवेलेबल की। तो ये प्लान पर्टिकुलरली दो वेरिएंट में अवेलेबल है, silver plan and gold plan. So आगे हम डिस्कशन भी करेंगे कि silver plan and gold plan में आपको क्या डिफरेंशिएशन है। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रीमियम पेमेंट ऑप्शंस की। सो, इस प्लान के अंदर आपको ईयरली पेमेंट ऑप्शन अवेलेबल है। मंथली, क्वार्टरली या हाफ ईयरली ऑप्शंस हम वैसे भी एक health insurance पॉलिसी में सजेस्ट नहीं करते, because किसी भी वजह से अगर आ, कोई टेक्निकल इशू की वजह से भी अगर कोई ईएमआई बाउंस कर गई तो उसकी वजह से health insurance पॉलिसी लैप्स कर जाती है। सो, इस प्लान के अंदर ईयरली पेमेंट ऑप्शन अवेलेबल है। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्री पॉलिसी मेडिकल चेकअप की। तो इसका मतलब ये होता है कि आपको पॉलिसी लेने से पहले क्या कोई मेडिकल चेकअप कराने पड़ेंगे, तो नॉट रिक्वायर्ड। इस प्लान के अंदर किसी तरीके के प्री पॉलिसी मेडिकल चेकअप की रिक्वायरमेंट नहीं है। Sum insured options rupees in lakh. तो सम इंश्योर्ड ऑप्शंस की अगर बात करें तो इंडिविजुअल प्लान अगर आप लेना चाहते हैं तो आपके पास तीन लाख रुपए का भी सम इंश्योर्ड ऑप्शन अवेलेबल है यहाँ पर। इसके अलावा पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख, पचास लाख, पिचहत्तर लाख और एक करोड़ तक के सम इंश्योर्ड ऑप्शंस आपके पास इस प्लान के अंदर अवेलेबल हैं।
नेक्स्ट हम बात करेंगे हॉस्पिटलाइजेशन और रूम रेंट की। तो इस प्लान के अंदर आप सिंगल प्राइवेट एसी रूम का जो भी एक्चुअल एक्सपेंसेस आएगा कंपनी वो बेयर करेगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे ICU, doctor fees, test and medicine की। तो इस प्लान के अंदर कवर्ड है और एक्चुअल्स व्हाटएवर जो भी एक्सपेंसेस होंगे कंपनी विल कवर। नेक्स्ट हम बात करेंगे रोड एंबुलेंस चार्जेस की। तो कवर्ड है up to, uh, the sum insured और एक्चुअल्स जो भी होगा। इसमें दो तरीके के एक्सपेंसेस कंपनी कवर कर रही है, फॉर ट्रांसपोर्टेशन टू हॉस्पिटल यानी घर से हॉस्पिटल तक के एक्सपेंसेस और from one hospital to other hospital. अगर किसी कंडीशन में एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट के लिए जाना पड़े तो वो भी इस प्लान के अंदर कवर करेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्री एंड पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन की। तो इस प्लान के अंदर 60 days, uh, pre hospitalisation and 90 days post hospitalisation cover है। प्री एंड पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन का मतलब ये है कि हॉस्पिटल में एडमिट होने से पहले के 60 डेज के एक्सपेंसेस और डिस्चार्ज होने के बाद के 90 डेज के एक्सपेंसेस कंपनी कवर करती है। इसके लिए आपको कंपनी को व्हाटएवर जो भी डॉक्टर्स की फीस, मेडिकल टेस्ट जो भी होते हैं उन सब की ओरिजिनल रिसिप्ट्स आपको कंपनी को सबमिट करानी होती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डे केयर प्रोसीजर्स की। तो all day care procedures are covered actuals. Uh, so day care procedure का मतलब ये होता है कि आज मेडिकल टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो गई है, जिसकी वजह से बहुत सा ट्रीटमेंट ऐसा है जिसमें 24 घंटे हॉस्पिटल में रहने की जरूरत नहीं होती। ऐसा जो भी ट्रीटमेंट होता है वो डे केयर प्रोसीजर्स के अंदर आता है और यहाँ पर कोई प्री डिफाइंड डे केयर्स की लिस्ट नहीं है। अनलिमिटेड डे केयर प्रोसीजर्स यहाँ पर कवर्ड किए जाते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स हम बात करेंगे स्टार वेलनेस प्रोग्राम की, available for insured aged greater, greater than 18 years. So wellness platform is available both in our mobile app Star Power and customer po-, uh, portal retail. The insured can earn reward points and avail premium discount up to 10% on the renewal premium by enrolling and achieving the wellness goals. So friends, uh, company ने स्टार पावर के नाम से एक ऐप, uh, डिजाइन की है। Uh, सो उस ऐप को अगर आप डाउनलोड करते हैं और उसको यूज करते हैं और अपनी Health का ध्यान रखते हैं तो उस पे आपको कुछ रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं और उन रिवॉर्ड पॉइंट्स की, uh, के ऊपर आप रिन्यूअल के समय पर कंपनी से, uh, 10% तक का प्रीमियम का डिस्काउंट ले सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रीमियम डिस्काउंट की। So avail the policy before age of 36 years and pay renewals without any break. On completion of age 40 years, 10% discount in premium, available subsequent renewals too.
So premium discount options में कंपनी आपको ये कहती है कि अगर आपने ये पर्टिकुलर प्लान 36 ईयर्स से पहले पहले यानी 36 साल की उम्र से पहले पहले परचेज कर लिया और आप अपनी पॉलिसी को कंटिन्यू करते हैं और तो उसके बाद जैसे ही आप 40 इयर्स के बाद अपनी पॉलिसी को रिन्यू करते हैं तो प्रीमियम के ऊपर आपको एवरी ईयर 10% का डिस्काउंट मिलता है। ये पर्टिकुलर प्लान के अंदर जो पॉलिसी रिन्यूअल के लिए कंपनी एक्सपायरी के बाद सेवन डेज का ग्रेस पीरियड देती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं maternity gold plan only. So जैसा कि हमने पहले डिस्कशन किया था, इस प्लान के अंदर सिल्वर प्लान और गोल्ड प्लान दो प्लान अवेलेबल हैं। गोल्ड प्लान के अंदर आपको मैटरनिटी का एक एडिशनल ऑप्शन मिलता है। सो मैटरनिटी की बात करें तो rupees thirty thousand per delivery is covered, maximum of two delivery in life time, waiting period 36 months. So plan लेने के आफ्टर 36 मंथ यानी तीन साल के बाद आ, आप थर्टी थाउजेंड रुपीज पर डिलीवरी के हिसाब से डिलीवरी का आ, जो एक्सपेंसेस है वो इस प्लान में आ, का कवरेज ले सकते हैं। Sum insured options rupees in lakh, तो सम इंश्योर्ड ऑप्शन ही हमने पहले भी डिस्कशन किया है, तीन, पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास, पिचहत्तर लाख और एक करोड़ के सम इंश्योर्ड ऑप्शंस अवेलेबल हैं। Health चेकअप की अगर बात करें तो every year irrespective of claim आप every year health checkup benefit के लिए एलिजिबल होते हैं। इंडिविजुअल प्लान की अगर बात करें तो तीन लाख के सम इंश्योर्ड में आपको पंद्रह सौ का आप बेनिफिट ले सकते हैं। पांच लाख के सम इंश्योर्ड में अप टू टू थाउजेंड रुपीज के आप Health चेकअप ले सकते हैं। दस लाख के सम इंश्योर्ड में तीन हजार का, पंद्रह लाख के सम इंश्योर्ड में पैंतीस सौ का और इसी तरीके से एक करोड़ के सम इंश्योर्ड पे आप पैंतीस सौ रुपए का Health चेकअप इंडिविजुअल प्लान में ले सकते हैं। इसी तरीके से अगर बात करें फ्लोटर प्लान की तो तीन लाख में तो क्योंकि सिर्फ इंडिविजुअल प्लान ही अवेलेबल है, फ्लोटर ऑप्शन अवेलेबल नहीं है तीन लाख में। पांच लाख के सम इंश्योर्ड पे आप तीन हजार रुपए तक का सम इंश्योर्ड Health चेकअप ले सकते हैं। पंद्रह लाख के सम इंश्योर्ड में आप पांच हजार रुपए का Health चेकअप ले सकते हैं और इसी तरीके से आप एक करोड़ का अगर सम इंश्योर्ड लेते हैं तो आप फाइव थाउजेंड रुपीज का Health चेकअप ले सकते हैं। Health चेकअप लेने के लिए आप कंपनी का जो ऐप है उस ऐप के ऊपर अपने टेस्ट कंपनी के नेटवर्क सेंटर्स में या डायग्नोस्टिक सेंटर्स में बुक कराते हैं। इवन इस प्लान के अंदर कंपनी आपको होम विजिट की भी फैसिलिटी प्रोवाइड करती है, आप घर पर भी अपने ये टेस्ट कराते हैं और ये पर्टिकुलर जो टेस्ट हैं ये कंप्लीटली कैशलेस बेसिस पर हो जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं additional sum insured for RTA.
So for accident resulting inpatient hospitalization, 25% additional sum insured, maximum rupees 10 lakh will be given for wearing helmet either riding or as pillion rider. So, uh, ये पर्टिकुलर प्लान के अंदर अगर एक्सीडेंट की वजह से इन पेशेंट होता है यानी कि हॉस्पिटलाइजेशन होता है तो कंपनी आपको सम इंश्योर्ड का 25% एडिशनल पे करती है। तो, uh, जिसके अंदर मैक्सिमम जो लिमिट है वो 10 लाख रुपीस की है। बट इसके अंदर कंडीशन, अ, ये है कि अगर एक्सीडेंट की वजह से, अ, हॉस्पिटलाइजेशन होता है तो वो समय पर, अ, जो पर्सन है उन्होंने हेलमेट वियर किया हुआ हो। और जो, अ, अगर सपोज कीजिए 1 करोड़ रुपए का प्लान अगर लिया है तो ये पर्टिकुलर बेनिफिट के अंदर 10 लाख रुपए का ही, अ, एडिशनल जो बेनिफिट है, additional sum insured for RTA, वो लिया जा सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हॉस्पिटल कैश बेनिफिट की, ये gold plan. So gold plan की जैसे कि हमने बात की थी मैटरनिटी कवरेज और हॉस्पिटल कैश बेनिफिट, ये गोल्ड प्लान के अंदर दो एडिशनल बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। सो हॉस्पिटल कैश बेनिफिट की अगर बात करें, rupees 1000 for each completed day of hospitalization subject to maximum of 7 days per hospitalization and 14 days per policy period. So 1000 rupees per day के accordingly, uh, hospital daily cash benefit, uh, company द्वारा दिया जाता है। इसका, इस तरीके के बेनिफिट का बेसिक पर्पस ये होता है कि जो, uh, छोटे-छोटे जो एक्सपेंसेस होते हैं हॉस्पिटल में रहते हुए, उसका इस बेनिफिट से कवरेज किया जा सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं नो क्लेम बोनस की, up to 100% of the basic sum insured. So 20% of basic sum insured for each claim free year subject to maximum of 100%. So every claim free year में आपको 20% का नो क्लेम बोनस कंपनी आपको इसमें देती है, जो कि मैक्सिमम ऑफ 100% तक जाता है। सो, uh, अगर किसी साल में क्लेम होता है तो आपको उस साल में बोनस नहीं मिलता और कंपनी उस आपका बोनस रिड्यूस भी नहीं करती है। सो नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑटोमेटिक रिस्टोरेशन की, up to 100% once in every policy year, available upon partial full utilization of the limit of coverage. Limit of coverage basis sum insured plus NCB can be used for all claims during the policy period. So automatic restoration में कंपनी वन टाइम आपको रिस्टोरेशन का बेनिफिट देती है। इसको एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। सपोज कीजिए आपने 10 लाख रुपए का पॉलिसी परचेज किया, फर्स्ट टाइम एडमिशन हुआ और 8 लाख रुपए का क्लेम आया और पर्सन डिस्चार्ज हो गए। आ, उसी ईयर में, आ, दोबारा से अगर एडमिशन होता है तो अगेन, आ, आपके पास 10 लाख रुपए का सम इंश्योर्ड है जो कि ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जा सकता है।
जैसा कि लैंग्वेज आप यहाँ पर पढ़ पा रहे हैं, can be used for all claims during the policy period. So one time ये रिस्टोरेशन बेनिफिट आपको मिलता है और सेम पर्सन सेम इलनेस के लिए भी ये एप्लीकेबल uh, होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वेटिंग पीरियड की। सो इनिशियल वेटिंग पीरियड की अगर बात करें तो 30 days for all illnesses except accident. So policy लेने के बाद थर्टी डेज के बाद आप पॉलिसी आपकी एक्टिव होती है, बट एक्सीडेंटल के केस में पॉलिसी आप डे वन से यूज कर सकते हैं। For specific diseases and PED waiting period. So इस प्लान के अंदर आपको एक बहुत ही यूनिक बेनिफिट दिखाई देगा और ये यूनिक बेनिफिट है stone, cataract, hernia, joint replacement surgery, इस तरीके के जो भी ट्रीटमेंट्स होते हैं वो इस पर्टिकुलर प्लान के अंदर एक साल के बाद कवर करते हैं। यूजुअली बाकी दूसरे हेल्थ प्लान्स में आपको uh, इन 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 ट्रीटमेंट्स का जो कवरेज मिलता है वो दो साल के बाद मिलता है, बट इस प्लान के अंदर ये बेनिफिट जो है आपका एक साल के बाद कवर करता है। इसी तरीके से पीईडी का जो वेटिंग पीरियड है, यानी प्री एग्जिस्टिंग डिजीज का जो वेटिंग पीरियड है, वो भी इस प्लान के अंदर एक साल है। प्री एग्जिस्टिंग डिजीज वो जो कि फॉर्म फिल करते हुए आपने डिक्लेयर की और जो कि अंडरराइटर ने एक्सेप्ट कर लिया हो, तो इस तरीके की जो डिजीज या प्रॉब्लम या मेडिकल हिस्ट्री है वो एक साल के बाद इस प्लान में कवर करेगी। So I am sure friends आपको आज हमने जो ये प्लान डिस्कशन किया Star Health and Allied Insurance Company Limited का young star insurance policy, आपको इसके फीचर्स I am sure अच्छे लगे होंगे। और अगर आपको ये प्लान अच्छा लगा तो आप अपने फ्रेंड्स या रिलेटिव्स के साथ इस वीडियो को प्लीज शेयर कीजिए, सो that हम मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बना पाए। सो फ्रेंड्स, अगर आप स्टिल आपको uh, ये प्लान पसंद आया और अगर आपको कोई क्वेरी है या आप अपने लिए या अपने परिवार के लिए ये पॉलिसी बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर लिखे हुए नंबर्स पर प्लीज आप हमारी टीम से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। So friends, thank you, thank you so much for watching the video. Thank you.